जया बालाजी महराज सरकार की स्वागत है। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल बालाजी एस्ट्रोलोजी में तो कन्या राश्य वालों हो जाईए। सावधान आपसे हाथ जोड़ कर विनती करता हूँ कि इस आदमी से रिष्टा तोड़ दो क्योंकि यह व्यक्ति आपका पूरा घर उजाड़ कर रख देगा। अगर आज आप समय रहते नहीं संभले तो दोस्तों आपको अपनी जिंदगी से भी हाथ धोना पड़ सकता है। आखिर यह आदमी कौन है? आप कैसे क्या रिष्टा है? किस रूप में यह आपके आसपास मंडर आ रहा है? सारी सच्चाई आज हम जानेंगे। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में तीन बार जय महाकाली अवशही लिख दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। ध्यान से समझें, यह वीडियो आपके जीवन के लिए बहुत आवश्यक है। आपके जीवन के लिए बहुत जरूरी है। इस वीडियो की एक-एक बात को अपने मस्तिष्क में अच्छी तरह से बैठा ले। हम आपको उस औरत का नाम भी बताएंगे जिसने आपके जीवन में तांत्रिक क्रिया करवा रखी है। आपके जीवन में अवरोध का काम कर रही है। जब कभी भी तांत्रिक क्रिया कमजोर पढ़ जाती है और आपको काम्याबी हासिल होने लगती है तो वह औरत फिर से तांत्रिक क्रिया करवा देती है। जिससे आप फिर से नई समस्याओं में फंस जाते हैं, उलज जाते हैं, तो वीडियो पूरा देखें, हम आपको पूरी जानकारी विस्तार से देने जा रहे हैं ये वीडियो आपके जीवन का सबसे महत्वपूर्ण वीडियो होने जा रहा है। इस वीडियो के एक-एक मिनट को, एक-एक सेकंड को ध्यान से सुने और समझने का प्रयास करें कि हम आपको क्या बताने जा रहे हैं। मित्रो इस वीडियो में हम आपको इतनी खास जानकारी देने जा रही हैं जैसी आपके जीवन में आज तक आपको कभी प्राप्त नहीं हुई होगी मित्रो हम आपसे निवेदन करेंगे कि जो माता भद्रकाली के सच्चे भक्त हैं वे कमेंट में जैमा भद्रकाली अवश्य लिखें और यदि चैनल पर पहली बार आएं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें क्योंकि हम ऐसी ही जरूरी जानकारी आपको देते रहते हैं यदि आप हमारे वीडियोज को लगातार देखते रहेंगे तो आपके जीवन में आश्चर्य जनक बदलाव आ जाएंगे और आप तरक्की की उँचाईयों को छूने लग जाएंगे मित्रो चलिए शुरू करते हैं आपको बताते हैं कि कौन है वह औरत जो आपके जीवन में लगातार तांत्रिक क्रियाएं करवाती चली जा रही है मित्रो हम आपको बता दें कि आप एक ऐसे इंसान हैं जो अपने जीवन में उँचे उँचे सपने देखते हैं बड़ ही बड़ ही उंचाईयों को हासिल करना चाहते हैं लेकिन आप अपने स्वभाव में कुछ गल्तियां भी रखते हैं कुछ कमियां भी रखते हैं जिसका फाइदा लोग आपसे उठाने लग जाते हैं आपके जीवन में जो कुछ भी चल रहा है छोटी मोटी उपलब्धियां जो आपको हांसिल हो रही हैं आप जोश में आकर उन सब के बारे में अपने आसपास के लोगों से विचार करने लगते हैं चर्चा करने लगते हैं ये बहुत बड़ ही गल्ती है लोग इससे अनुमान लगा लेते हैं कि आपके जीवन में क्या चल रहा है फिर उसी के अनुसार आपसे बरताव करते हैं और आपको प्राप्त होने वाली छोटी मोटी सफलताओं के लिए भी लोग जलन आपसे खाने लगते हैं और जो लोग तांत्रिक क्रियाएं जानते हैं वह इन सब क्रियाओं को आपके उपर आजमाने लगते हैं क्योंकि लोग आपसे जलते हैं उन्हें डर है कि आपके सपने बढ़्धे हैं आप उंचे उठना चाहते हैं अपने जीवन में तरक्की हासिल करना चाहते हैं यदि आप काम्याब हो जाते हैं तो उन लोगों का क्या होगा वह लोग तो वहीं के वहीं पढ़े रह जाएंगे उनकी इज़त कैसी होगी उनका सम्मान कैसे होगा तो वह आपको आगे बरहने नहीं देना चाहते हैं तो मित्रो आपको करना ये है कि अपने जीवन में चल रही किसी भी प्रकार की गतिविधी को किसी को नहीं बताना है चाहे वह आपका कितना ही खास क्यों न हो मित्रो याद रखना है कि दुश्मन हमेशा मित्र के रूप में ही आता है अपना इनसान ही सबसे बढधा दुश्मन हो जाता है भगवान श्री कृष्ण ने भी कहा है कि जो इनसान अपने मित्र के वेश में शत्रु को नहीं पहचान पाता है वह हमेशा धोखा खाता है और अंधकार में डूब जाता है मित्रो याद रखें कि भगवान श्री कृष्ण ने हमें जीवन को जीने के लिए कई बातें बताई है उन सभी बातों का निचोड़ी एच आपको अपने जीवन में आजमाना चाहिए तो हम आपको बता दें कि आपको अपने जीवन में किसी भी प्रकार की गती विधी के बारे में किसी से कोई विचार नहीं करना है मित्रो आपके लिए एक और बात बता दें कि आपके अंदर एक और बहुत बढ़ी कमी है कि आप किसी से ना नहीं कह पाते हैं जब भी कोई इनसान आपसे किसी काम को करवाना चाहता है, आपसे रुपया पैसा उधार मांगता है, तो आप उसे ना नहीं है. जब लोग आपके पास आते हैं, अपना काम करवाना चाहते हैं, तो मीठी-मीठी बातें करते हैं, आपको जाल में फंसा लेते हैं और अपना का लोग आपकी अच्छाई को समझ नहीं पाते हैं और आप समस्या में फंस जाते हैं। बाद में लोग आपका दुरुपयोग करने लगते हैं और इस तरह भी आप परेशानियों में फंस जाते हैं तो आपको ना करना भी सीखना होगा। आपको लोगों के अंदर छुपी और बहुत बड़ी कमी है कि आप जोश में आकर फिजुल खर्ची भी कर जाते हैं। मित्रों, यदि आप अपने रिष्टेदारों के साथ, अपने मित्रों के साथ कहीं घूमने जा रहे हैं या किसी ऐसे ही अवसर, ऐसे ही मौके में फंस जाते हैं और खर्च करने की बात आ क्योंकि लोग ऐसे में भी आपको भावुक बना देते हैं और मीठी-मीठी बातें करके, लच्छेदार बातें करके आपको फंसा देते हैं और आपकी आर्थिक स्थिती को कमजोर कर देते हैं। तो आपको इन सब बातों का ध्यान रखना होगा, तभी आप अपने जीवन म क्या सब देते हैं, आपको अपिए च्यान रखना ही, यहान रखना हो निए ओगने अब इससे मन में एक अजीब सी बेचैनी मिचा रहेगी। आपको ऐसा लगेगा कि जैसे आपके जीवन में कुछ कमी है, आपको रात को समय से नींद नहीं आएगी और आपको दिन में भी बेचैनी का एहसास रहेगा, आपका चेहरा पीला पड़ता जाएगा और आपको लोगों से बात करने में चिड़ होने लगेगी, आपका स्वभ पीर में तरह-तरह के रोग उत्पन होने लगेंगे, और जब आप डॉक्टर को दिखाने जाएंगे, चैक अप वगेरह कराएंगे, तो कोई रोग निकलेगा ही नहीं, ये भी बहुत बड़ा प्रमान रहेगा, कि आपके उपर किसी प्रकार की तांत्रिक क्रिया की गई है, मित्रो, हम आपको बता दें, कि आपके घर का माहौल भी खराब हो जाएगा, और एक अजीब सी मनहूसियत सी आपके घर में च्छा जाएगी, आमदनी आपके घर में, आपके जीवन में लगभग रुक्सी जाएगी, आमदनी के स्रोत हैं, वो धीमे पड़ जाएंगे, और बंद भी हो सकते हैं, इन सब बातों से आपकी स्थिती बुरी तरह से गड़बड है, और आप परिशानियों में कभी बाहर ही नहीं निकल पाएंगे, मित्रो, आपके घर में यदि कोई तुलसी का पौधा है, तो वह सूख जाएगा, वह कभी भी पनप नहीं पाएगा, वह से आप ऊपर नहीं उठ पा रहे हैं, काम्याबी हासिल नहीं कर पा रहे हैं, तो हम आपको बताएंगे, कि वह कौन सी औरत है, जो आपके ऊपर पिछले कई महीनों से, कई वर्षों से तांत्रिक क्रिया करती चली जा रही है, और आपके जीवन को नर्क बनाती चली जा रही है, वीडियो पूरा देखें, ध्यान से देखें आपके जीवन के लिए यह सबसे महत्वपूर्ण वीडियो बनने जा रहा है, हम आपसे अंतिम विंती कर रहे हैं, आपको इस आदमी से रिष्टा तोड़ देना है, वरना यह हर घड़ी आपका घर उजड़ता रहेग वे हमेशा आधी रात के वक्त की जाती हैं, ताकि कोई उन्हें देखे न कोई टोके न, क्योंकि देखने से टोकने से तांत्रिक क्रियाओं का प्रभाव कम हो जाता है, इसी प्रकार जब हम तांत्रिक क्रियाओं से मुक्ति के उपाए भी करते हैं, तो हमें ध्यान रखना ह कि उन क्रियाओं को करते समय कोई हमें देखे न कोई हमें टोके ना, तब ही हमारी उपाय भी काम्याब होंगे और तांत्रिक क्रियाएं भी कमजोर होंगी, तो हम आपको बता दें कि आपको अपने घर में कपूर घर के आंगन में जलाना है, लेकिन ऐसे वक्त जलाना है जब गर में सब लोग सो रहे हों, ताकि कोई भी उसे और ना ही कोई आपको टोक पाए, आपको अपने घर में गंगाजल का छिड़काओ भी करना है, ये भी बहुत आवश्यक है, लेकिन इस क्रिया को भी आपको तब करना है, जब सब लोग सो रहे हों, या फिर सुबह, जब अगें उससे पहले ही आपको यह क्रिया कर देनी है, मित्रों, यदि आपके घर में तुलसी का पौधा सूख गया है, तो आपको नया तुलसी का पौधा लगा देना है, पुराने तुलसी के पौधे को जल में विसरजित कर देना होगा, एक और उपाए आपको बता दें मि आपको अपने घर के बाहर गाय के गोबर से लीपना होगा. आपके घर के दर्वाजे को गाय के गोबर से लीपने होगा और एक चौक बनाकर वहां आपको दीपक जलाना होगा. छोटा सा एक चौक बनाएं गाय के गोबर से लीपने के बाद और वहां एक दीपक जलाएं. घी पुज़गारों के लिए हमें क्या-क्या असर देखने को मिलेंगे, ये जानना बहुत जरूरी है। आपकी जिम्मेदारी है कि आप वीडियो को बिलकुल अंत तक देखते रहें। लेकिन सबसे पहले जितने भी सच्चे शिव भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, वह अभी भी लाइक करें और कॉमेंट बॉक्स में ओमनम शिवाय जरूर लिखिएगा। आपके सारे बिगडे काम बनेंगे। आने वाले अगले दस दिन कहीं कहीं पर आपके लिए लखी तो कहीं कहीं पर आपके लिए अनलकी साबित होने वाले हैं। यानि कभी आपका भाग्य और इतना साथ देगा कि काम बन जाएगा। लेकिन एकदम से फिर ऐसी उलटी बाजी पड़ेगी कि भाग्य बनते बनते कामों को भी रोक देगा। इसलिए प्रयास हमें नहीं छोडने हैं। और सबसे बड़ी बात यही है कि हमें समय का पूरा पूरा इस्तेमाल करना है। देखिए, जो लोग समय की कदर नहीं करते, समय उन लोगों की कदर नहीं करता। अगर आपको जीवन में आगे जाना है, खास तोर पर इन दस दिनों में तो समय के साथ चलना होगा, तो समय आपको भी जिता देगा। जो लोग लंबे समय से अपने तबादाले की इंतजार कर रहे थे अब उनका यह काम होने वाला है नौकरी पेशा लोगों को आए के अतिरिक्त स्त्रोत मिलने वाले हैं और जीवन में अगर हमें आगे बढ़ना है अगर हमें अमीर बनना है तो हम एक आए के स्त्रोत नहीं बन सकते हमें आए के बहुत सारे स्त्रोत चाहिए अलग- अगले दस दिनों में आपकी जोली में कोई बड़ा पद गिरने वाला है. अब उसे कैसे संभालना है, उसे कैसे हजम करना है, ये बहुत बड़ी बात है. देखिए, कई बार क्या होता है, जब हमारे अंदर घमंड आता है. छोटी-छोटी सफलताएं मिलने पर, तो ये मैनेज करना बहुत भारी है. हम लोगों को छोटा समझने लगते हैं. जिन्होंने हमारी मदद की थी, हम उन्हें ही दुदकारने लगते हैं और अकड़ कर चलने लगते हैं. ये गलती आपको नहीं करनी है. जीवन में अगर आगे बढ़ना है, तो चाहे पद बड़े से आबिल बने रहेंगे. आने वाले इन दस दिनों में किसी धर्म, स्थान या फिर पिकनिक पर घूमने फिरने का प्रोग्राम कुछ लोगों का बन सकता है, जो स्कूल लाइन्स से जुड़े हुए हैं. यदि घर परिवार के किसी सदस्य के साथ आपकी तकरार हो गई थी, त स्थेम संबंधों की दृष्टी से अगर देखें, तो समय बहुत शुब है. अपने लव पार्टनर के साथ क्वालिटी टाइम बिताने का मौका आपको मिलेगा. और आप दोनों के बीच में नजदीकिया बढ़ने वाली है. सेहत और संबंध दोनों को खूब ध्यान आपक अन्यथाबाद में आपको पच्छताना पड़ सकता है. यदि आप अपनी आदतों पर काबू पाने में काम्याब हो जाते हैं, तो मन्चाही सफलता आपको मिल जाएगी. लेकिन अपना व्यवहार आपने नहीं सुधारा, तो बहुत कुछ बेडा गर्क होने वाला है. उसी प्रकार से इनसान को कोई बरबाद नहीं कर सकता, कोई खराब नहीं कर सकता. लेकिन उसकी खुद की सोच, उसके कर्म, उसके व्यवहार उसे बरबाद कर देते हैं. इसलिए दोस्तों, जीवन में अपनी सोच को अच्छा रखिए, अपने कर्मों को अच्छा रखिए, अपने व्यभारों को अच्छा रखिए क्योंकि इन ही तीन तीन चीजों से आप जग को जीने वाले हैं आगे वीडियो में सावधानियां बताने जा रहे हैं अब बहुत ध्यान से आपको वीडियो को सुनना है, समझना है अंत में उपाय भी है, जो आज लेकर ही जाने हैं छोटी सी भूल भी आपके बाप के लिए जी का जंजाल साबित होने वाली है इसी लिए जोश में आकर होश नहीं खोना है, वरना आपको अपमानित होना पड़ सकता है छोटी छोटी बातों को तूल न दे, बहुत सारे लोग होते हैं जो राई का पहाड बना देते हैं उन्हें समय की थोड़ी भी कदर ही नहीं होती, वह अपने महत्वपूर्ण समय को वाद विवाद या बहस बाजी में गवा देते हैं ऐसे लोग थोड़े सावधान रहें और ऐसी गलती पूनह न करें आपके जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में लोगों का पूरा सहयोग आपको मिलता नज़र आ रहा है कार्यक्षेत्र में सीनियर और जूनियर दोनों ही आप पर पूरी तरह से महरबान नज़र आएंगे लेकिन कई बार लोग अगर हमें सपोर्ट कर रहे हैं, कई बार लोग हमारी आगे रह रहकर मदद कर रहे हैं तो बात कहीं न कहीं खटकने लगती है कि हो सकता है इसके पीछे उनका कोई निजी स्वार्थ हो यूँ ही तो कोई मदद नहीं करता, आगे रहकर तो संभल कर चलना है आपकी जो आदत है कि लोगों पर विश्वास आप बहुत जल्दी कर लेते हैं ये आदत नुकसान करवा सकती है, इतना ध्यान रखिएगा संभव है कि आपको जो रोजगार है, वह आपकी जन्म भूमी से कहीं दूर प्राप्त हो लेकिन जिन्दगी में थोड़े बहुत उतार चड़ाव चलते हैं अनुभव की बहुत ज्यादा जरूरत होती है, तो इस तरह की खास नौकरियों को मना मत करिएगा सुख सुविधाओं से जुड़ी चीजें आप खरीदने वाले हैं, जिसे आप बहुत लंबे समय से लेने की सोच रहे थे महिलाओं का अधिकांश समय धार्मिक एवं मांगलिक कार्यक्रमों में बीतने वाला है और प्रेम संबंधों की दृष्ट से समय थोड़ा सावधान रहने वाला है किसी भी प्रकार की गलत फहमी विवाद के बजाए अगर समवाद से हल हो जाती है तो यह आप ही के लिए अच्छा रहेगा जीवन साथी की सेहत को लेकर थोड़े से आप चिंतित नजर आएंगे हालांकि जो मौसमी बीमारी है दोस्तों, उनसे सावधान आप रहे अब दोस्तों, संघर्ष जीवन में थोड़ा बहुत यह बनने वाला है और संघर्ष के बिना न तो अनुभव प्राप्त कर सकते हैं और नहीं बड़ी सफलता इसलिए संघर्ष जब जीवन में आता है तो घबराना नहीं है देखिए, भगवान पर विश्वास करना है उस छोटे बच्चे की तरह, जिसे जब हम हवा में उच्छालते हैं तो वह मुस्कुराता है, डरता या रोता नहीं है क्योंकि उसे पता है, हम उसे गिरने नहीं देंगे उसी प्रकार से भगवान पर विश्वास करिए चाहे जिन्दगी में संघर्ष आ रहे हैं, उतार चढ़ाव आ रहे हैं अब डरिये, रोईये मत अब मुस्कुराईए और आप अपने मालिक पर भरोसा रखिए कि वह भी आपको गिरने नहीं देंगे फिर देखिए, जिन्दगी कितनी शांदार हो जाती है यदि आप नौकरी में बदलाव की सोच रहे थे तो भूल कर भी आवेश में आकर कोई निर्णे मत लीजिएगा वरना आपका निर्णे आप पर भारी पड़ेगा और आपको बहुत पच्टाना पड़ सकता है हालांकि लाब के मुकाबले खर्च की अधिक्ता ज्यादा बनी रहेगी और मान सम्मान में आपके थोड़ी सी कमी आने वाली है इसलिए ना तो आपको सम्मान कामो रखना है नहीं अपमान का भाई रखना है आपकी जिन्दगी सो विवस्थित रूप से चलती रहेगी